इस साल जुलाई मंत में एकन क्लब को के 100-year-old club, more than 100-year-old club, जो सिकेंद्रावाद में है, prestigious club, इसमें money swindle हो रहा है को के के क्लब का प्रेसिदेंट अविनाश कुटा के कंप्लेंट पे तुकारं के पोलिस्टेशन में cheating और criminal breach of trust case registered हो, उसके बाद वो कंप्लेंट दिये उसका accountant के ऊपर और system administrator के ऊपर, कि ए लोग तीन सालों में 30 lakhs amount to swindle करें होगे हमें कंप्लेंट दिये, उसके बाद investigation शुरू हुआ, हमें ये मालूम हुआ कि पहले audit reports के मुताविक तीन सालों में 1.4 crores, 1.4 crores का money swindle हुआ, उसमें सिर्फ system administrator और accountant ही नहीं है, उसमें और old treasurers है और इसमें अभी Deccan Club का secretary जो है, उसका भी हाथ है बोलके, इसमें ये 1.4 crores है, इसमें डिल गुआ कि, जहां से club को money आता, इसका चार, इन चार ways they get money, एक है membership subscription, दूसरी है, उसका club का expenditure, जो bank at hall लेते, food and beverages लेते हैं, एक तो cash, cash और credit card का, membership card का, इसका और इसमें से membership subscription एक है, और cash club smart card एक है, और foot items का एक है, और banquet hall booking का एक है, इस चारों में मिलके, तीन सालों का प्रेंटर के मिताविक, 1.4 crore swindle को, उसमें से अभी 30 lakhs का seizure हुआ, बैंक्स में जो divert हुआ, वो amount seizure हुआ, इसमें से conspiracy चला, conspiracy, club secretary का, accountant का, और old treasurer का, और नया जो system administrator है, उसका, और किसका हाथ है, और investigation में मालू होगा, अभी तब तो, जितना तक investigation चला, उतना तक तो तीन जन्हें आज arrest हुए, और 30 lakhs cash रितोरी हुआ,